नमस्कार बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM Vision में। आज की इस वीडियो में हम लोग Class 12 History के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे बच्चों, जो आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है और इन प्रश्नों की आने की भी संभावना भी बहुत ही ज्यादा है। तो आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा और लास्ट में कमेंट करके बताइएगा कि इनमें से कितना प्रश्नों का उत्तर आप लोग जानते थे। ठीक है बच्चों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज के प्रश्नों को। पहला क्वेश्चन है बच्चों, लोथल की खोज किसने की? तो इसका राइट आंसर होगा S R Rao, option number D इसका करेक्ट आंसर होगा। ये लोथल आपका गुजरात राज्य में है और ये हड़प्पा सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था बच्चों, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद देखिए दूसरा क्वेश्चन है, पुरोहित राजा का अवशेष किस नगर से प्राप्त हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो, ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर होगा। और ये मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर था बच्चों, इसे भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए तीसरा क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य के प्रथम शासक कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद को हरा करके मौर्य वंश की स्थापना किया था बच्चों। और इसके अंतिम शासक कौन थे? बृहदस्थ। मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहदस्थ थे। इस पॉइंट को भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। देखिए बच्चों, इस तरह से अगर हम बताते चलते हैं तो इसका आपसे इससे दो तीन रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होते हैं सारा आपका रिवीजन होते चलेगा। ठीक है, एग्जाम तो आपका एक दो दिन ही बाकी है, तो इससे क्या होगा, आपका सारा रिवीजन होते चलेगा और इससे आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होने वाला है। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। उसके बाद देखिए अर्थशास्त्र के रचयिता कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा विष्णुगुप्त। देखिए इसको चाणक्य भी कहा जाता है, इसे कौटिल्य भी कहा जाता है, आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन आपका आया हुआ था कि चाणक्य का ओरिजिनल नाम यानी कि वास्तविक नाम क्या था, तो वहां पे बहुत सारे बच्चे बोल, बच्चे बोल रहे थे कि उसका चाणक्य का ओरिजिनल नाम कौटिल्य था। ठीक है, कोई बोल रहे थे विष्णुगुप्त था, उसका राइट आंसर होता विष्णुगुप्त, उसे भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, हड़प्पावासी तांबा कहां से प्राप्त करते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा खेतड़ी, ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये खेतड़ी कहां पे है? राजस्थान में है, जो तांबे के लिए प्रसिद्ध है बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, धोलावीरा की खोज किस वर्ष हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1990, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए सातवां प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में सोना किस से, किस स्थान से मिलता था? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को सोना आपका दक्षिण भारत से मिलता था बच्चों, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए शुंग वंश की स्थापना किसने किया था? तो पुष्यमित्र ने शुंग वंश की स्थापना किया था बच्चों, और कब किया था? एक सौ सतासी ईसा पूर्व में किया था। और किसे हरा करके किया था? मार करके बृहदस्थ को। चंद्र वही मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहदस्थ को मार करके उन्होंने शुंग वंश की स्थापना किया था बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत के प्राचीनतम मुद्रा को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा आहत सिक्के और स्पर्श से, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, दोनों या दोनों के नाम से जाना जाता था। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, बुद्ध चरित्र के लेखक निम्न में से कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अश्वघोष, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों, अश्वघोष ने ही बुद्ध चरित्र लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए ग्यारह नंबर का प्रश्न है, निम्न अंकित में से कौन गुप्त वंश का शासक था? तो इसका राइट आंसर होगा बच्चों, देखिए गुप्त वंश का पूछा है तो चंद्रगुप्त द्वितीय यानी कि विक्रमादित्य हो जाएगा। और ये अजात शत्रु आपका कौन से वंश से था? हर्यक वंश से, ठीक है, हर्यक वंश से आपका अजात शत्रु था। अशोक और आपका बिंदुसार आपका मौर्य वंश से था, ठीक है। चंद्रगुप्त द्वितीय आपका गुप्त वंश से, अजात शत्रु हर्यक वंश से, बिंदुसार और अशोक आपका मौर्य वंश से। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, अशोक का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो अशोक आपका मौर्य वंश से था, इसका राज्याभिषेक दो सौ उनहत्तर बीसी यानी कि दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था बच्चों। और इन्होंने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में क्या किया था? कलिंग का युद्ध किया था, उसे भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, सांची का स्तूप किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एमपी, मध्य प्रदेश में आपका सांची का स्तूप स्थित है बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, जातक कथा में किसके पूर्व जन्म की कथाएं संकलित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बुद्ध की बच्चों। किसमें संकलित है? जातक कथा में बुद्ध की पूर्व जन्म की कथाएं संकलित है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर का, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों केवलिया, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए कौन सा शब्द प्रयोग किया जाता है? केवलिया। अगर पूर्ण ज्ञान आपको प्राप्ति हो जाए तो क्या कहा जाएगा? केवलिया कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद देखिए बच्चों, महावीर के बचपन का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्धमान, ठीक है। ये सिद्धार्थ आपका गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। सिद्धार्थ आपका गौतम बुद्ध का बचपन का नाम था और वर्धमान आपके महावीर के बचपन का नाम था। ये महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार थे और अंतिम तीर्थकार थे, और इसे ही क्या कहा जाता है? जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक भी इसे ही कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, महावीर का जन्म किस महाजनपद में हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वज्जी। वज्जी महा, यहाँ पे कितने जनपद थे? सोलह महाजनपद थे। तो ये वज, आपका इसका जन्म कहाँ पे हुआ था? इससे पहले आप लोग देखिए, इसका जन्म बच्चों वैशाली, कहाँ पे? वैशाली के कुंडल ग्राम में, ठीक है। वैशाली के निकट एक जगह है कुंडल ग्राम, वहां पे इसका जन्म हुआ था। लेकिन वह जगह आपके किसके ज, किस जनपद के अंतर्गत आता था? वज्जी के अंतर्गत आता था, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, बौद्ध समुदाय के प्रथम विभाजन किस संगति में हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा चतुर्थ संगति में, ठीक है। और चतुर्थ आपका चतुर्थ बौद्ध संगति कब हुआ था? सौ बीसी में, यानी कि पहली शताब्दी में, यह चतुर्थ पहली शताब्दी ईसा पूर्व में इसका आपका हुआ था। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, पंच महाव्रत किस सम, किससे संबंधित है, कौन से धर्म से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा जैन धर्म से पंच महाव्रत संबंधित है। उसके बाद देखिए सर अगला क्वेश्चन, चतुर्थ बौद्ध संगति कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा सौ ईस्वी। वहां पे मैंने बीसी बता दिया था, बीसी आपका नहीं होगा बच्चों, ईस्वी होगा, ठीक है, थोड़ा कंफ्यूज कर गए थे। सौ ईस्वी में पहली शताब्दी में हुआ था। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, सूफी परंपरा में खनका का क्या अर्थ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आश्रम। अगर पीर का अर्थ पूछे तब क्या हो जाएगा बच्चों? पीर का अर्थ क्या होता है? गुरु होता है। और खनका का अर्थ क्या होता है? आश्रम होता है। उसके बाद देखिए चैतन्य महाप्रभु किसके उपासक थे? तो ये चैतन्य महाप्रभु आपका कृष्ण का उपासक थे, जो कृष्ण आपका विष्णु का रूप रूप होता है। तो विष्णु भी अगर ऑप्शन में रहे बच्चों, तो पहले अगर कृष्ण और विष्णु दोनों रहे तो कृष्ण मारिएगा, और विष्णु और कृष्ण में से कोई एक रहे तो आप लोग विष्णु और तो कृष्ण एक को टिक कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, नटराज के रूप में शिव प्रतिमा का निर्माण किस राजवंश के द्वारा किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर ये चोल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, चोल के द्वारा शिव की प्रतिमा का निर्माण करवाया गया था नटराज के रूप में, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है बच्चों, वज्रयान किस धर्म से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए जगन्नाथ मंदिर कहां पर स्थित है? तो जगन्नाथ मंदिर आपका पुरी में स्थित है। एक जगन्नाथ मंदिर आपका रांची में स्थित है, उसको ध्यान नहीं देना है क्योंकि हिस्ट्री आप इंडिया लेवल का पढ़ रहे हैं, ठीक है। इंडिया लेवल का, झारखंड का हिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हैं। झारखंड का हिस्ट्री पढ़ते तब जगन्नाथ मंदिर कहाँ पे है? आपका रांची में है, जिसका निर्माण एनी शाह ने करवाया था, उस थोड़ी उसको मत ध्यान दीजिए, माइंड में बैठ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिया लेवल पर आप लोग पढ़ रहे हैं, तो ये पुरी, पुरी में है आपका, और पुरी कहाँ पे है बच्चों? ओडिशा में है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, मगहर में किसका मृत्यु स्थान माना जाता है? तो किसका? कबीर का। कबीर का मृत्यु स्थान कहाँ पे माना जाता है? मगहर माना जाता है। और कबीर के, कबीर के उपदेश किसमें संग्रहित है बच्चों? बीजक में, ठीक है, किसमें? बीजक में संग्रहित है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, किस काल में प्रशासन में, किस, किस काल के प्रशासन में अयंगार व्यवस्था प्रचलित थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विजयनगर के काल में। उसके बाद देखिए तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तो कब हुआ था बच्चों? पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में तालीकोटा का युद्ध हुआ था। और ये तालीकोटा के युद्ध के बाद विजयनगर की वंश, विजयनगर का मतलब पतन हो गया था, वो विजयनगर पूरी तरह से समाप्त हो गया था। कहा जाता है इसी युद्ध के बाद विजयनगर पूरी तरह से समाप्त हो गया था बच्चों। और विजयनगर की स्थापना कब हुआ था? तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हुआ था, हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने किया था।
उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, महानवमी डिब्बा किस साम्राज्य से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों विजयनगर साम्राज्य। ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए देवराय द्वितीय किस साम्राज्य के राजा थे? तो ये आपका विजयनगर साम्राज्य के राजा थे। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और देवराय द्वितीय ने ही बच्चों क्या किया था? मुस्लिम शासकों को, मुस्लिम मुस्लिम शासकों को नहीं, मुस्लिम सेनाओं को अपनी सेना में शामिल किया था, मुस्लिम को, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, गोपुरम क्या है? तो गोपुरम क्या था आपका? ये आपका मंदिर की चार दीवारी का मुख्य द्वार है, ठीक है। किसका द्वारी को, किसके द्वार को गोपुरम कहा जाता है? मंदिर के द्वार को गोपुरम कहा जाता है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, अकबर के दवा, दर, दरबारी इतिहासकार कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर के अबुल फजल, ठीक है, अबुल फजल इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये अकबर, अकबर नामक की रचना किसने किया था? इन्होंने ही किया था, अबुल फजल ने ही। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा फसल मूलतः भारत में नहीं पाया जाता है? तो मक्का भी आपका मास्को से आया बच्चों, ये भारत में नहीं पाया जाता है। आलू आपका भी दूसरे देश से आया हुआ है, अर्जेंटीना तरफ से, ठीक है, उत्तरी अमेरिका तरफ से, उत्तरी अमेरिका से। और ये टमाटर भी भारत का नहीं है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, फतेहपुर सिकरी को किसने राजधानी बनवाया था? तो किसने? अकबर ने राजधानी बनवाया था बच्चों। कब बनाया था कमेंट करके आप लोग बताइएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, पानीपत का दूसरा युद्ध कब लड़ा गया था? तो कब लड़ा गया था? 1556 में। पहला युद्ध कब लड़ा गया था? 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। और ये 1556 में द्वितीय युद्ध लड़ा गया था। किसके किसके बीच लड़ा गया था कमेंट करके बताना आप। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, मीर सैयद अली और अबुल समाद जो प्रसिद्ध चित्रकार थे, मुगल दरबार में किस शासक ने लाया था? तो किसने लाया था? हुमायूं ने इसे लाया था। उसके बाद देखिए जहांगीर नामा के लेखक कौन है? तो कौन है बच्चों जहांगीर नामा के लेखक? खुद जहांगीर है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाबर नामा के लेखक कौन है? खुद बाबर है। अकबर नामा के लेखक अबुल फजल है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, अकबर ने मजहर की घोषणा कब किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर डी पंद्रह में। कब किया था? अब मजहर की घोषणा पंद्रह में किया था। उसके बाद देखिए ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां, ठीक है, शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करवाया था, ये तो सभी को जानते होंगे क्या। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, जजिया प्रथा को किसने समाप्त किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर ने। कब किया था? पंद्रह ईस्वी में जजिया प्रथा का समाप्त किया था बच्चों। ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके बताइए बच्चों 40 में से कितना आपका सही हुआ है, जानते हैं तो, तो ठीक है, नहीं जानते तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में रहने वाले हैं। और सुबह को सब्जेक्टिव सब्जेक्टिव आपका सब्जेक्टिव, ठीक है, सब्जेक्टिव आपका अपलोड होता है और शाम को ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है। तो इसी तरह से छह सात वीडियो और अपलोड होगा। उसके बाद आपका एग्जाम के लिए पूरी तरह से प्रिपरेशन आप लोग कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।